Hello friends, welcome to Civilstap Himachal. दोस्तों, आज मेंस करंट अफेयर्स सेशन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम को डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका ना, नाम है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, यानी कि पीएम किसान, जो कि जनरली बहुत न्यूज में रहती है और इसीलिए हम इसको करंट अफेयर्स में आज आपके मेंस करंट अफेयर्स सेशन में इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपने सेशन की। दोस्तों, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है? इसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि ये बहुत न्यूज में था अभी हाल फिलहाल में। फर्स्ट जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो दसवीं इसकी इंस्टॉलमेंट थी, जो दसवीं किश्त थी, वो डायरेक्टली ट्रांसफर किए हैं किसानों के खातों में। तो करीब बीस हजार करोड़ रुपए जो है वो ट्रांसफर किए गए हैं, इसीलिए हम इस स्कीम को आज यहां पर डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए आज जानते हैं इस स्कीम के बारे में। कॉन्टेक्स्ट हमें पता चल गया, ये आपके मेंस के हिसाब से तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो स्कीम है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। स्कीम के बारे में मैं बात करूं तो ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम का मतलब क्या हुआ कि जो हंड्रेड परसेंट जो फंड्स हैं इस स्कीम के लिए वो कहां से आएंगे? वो सेंट्रल गवर्नमेंट से आएंगे। ये सेंट्रल सेक्टर है। अगर सेंट्रली स्पॉन्सर्ड होती तो क्या होता? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में शेयरिंग होती है, जितना भी फंड लगेगा, मान लीजिए कि हंड्रेड रुपीज किसी स्कीम को जाने हैं तो उसमें जनरली जो डिवाइडेशन होता है वो इस तरह से होता है कि सिक्सटी सेंटर देगा और फोर्टी परसेंट स्टेट्स देंगे। जनरल ये होता है, किसी किसी में फिफ्टी फिफ्टी भी होता है, कुछ स्टेट्स के लिए सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव भी होता है, जैसे हिली स्टेट्स हैं। तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में दोनों तरफ से जाता है, सेंटर भी देता है और स्टेट भी देता है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम में हंड्रेड परसेंट फंड्स सेंट्रल गवर्नमेंट से जाते हैं। तो ये दिसंबर 2018 में लॉन्च हुई थी। सिक्स थाउजेंड रुपीज पर एनम जो है हर किसान फैमिली को मिलेंगे। सिक्स थाउजेंड रुपीज पर एनम। यहां फैमिली की डेफिनेशन क्या है? फार्मर फैमिली की हस्बैंड, वाइफ एंड चिल्ड्रन। ये छह हजार रुपए एक किसान फैमिली को मिलेंगे इन थ्री इंस्टॉलमेंट्स। दो दो हजार रुपए की इंस्टॉलमेंट्स में ये पैसे मिलेंगे। एक्सटेंडेड टू ऑल फार्मर्स। जब दिसंबर 2018 में जब ये स्कीम शुरू हुई थी तो तब ये क्राइटेरिया था कि जिनके पास, जिन किसानों के पास लेस देन टू हेक्टेयर जमीन है, सिर्फ उन्हीं को ये लाभ मिलेगा। बट जून 2019 से ये एक स्कीम जो है एक्सटेंड कर दी गई है सभी फार्मर्स के लिए, इररिस्पेक्टिव कि उनकी कितनी लैंड होल्डिंग है।
जो आइडेंटिफिकेशन का काम है कि कौन इसके बेनिफिशियरीज होंगे, तो ये काम किसको दिया गया है? ये काम है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के एडमिनिस्ट्रेशन का कि वो आइडेंटिफाई करें कि एलिजिबल बेनिफिशियरीज कौन होंगे, क्योंकि इसमें एक एक्सक्लूजन लिस्ट भी है, कुछ लोगों को एक्सक्लूड किया गया है। कौन से वो लोग हैं जिनको एक्सक्लूड किया गया है, अब वो देखते हैं, वो एक इंपॉर्टेंट है। इसमें जो सबसे बड़ी बात है, अगर कोई भी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होल्ड करता है, जैसे कि गवर्नर हो गया या प्रेसिडेंट हो गया या फिर मान लीजिए कैग है, तो इस तरह की अगर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठा है या उससे रिटायर हुआ है तो उसको इसका लाभ नहीं मिलेगा। अगर कोई मिनिस्टर है, स्टेट मिनिस्टर है या फॉर्मर या प्रेजेंट एमएलए है, एमपी हो गए, मेयर्स हो गए इवन, या फिर जो डिस्ट्रिक्ट पंचायत है उनके चेयरपर्सन हो गए, तो उनको भी इस स्कीम का लाभ नहीं मिलेगा। जो भी सर्विंग या रिटायर्ड गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हो या स्टेट गवर्नमेंट के हो या किसी लोकल बॉडी के हों, उनको भी इस स्कीम का लाभ नहीं ले सकते हैं, वो लोग वो उसके बेनिफिशियरीज नहीं हो सकते हैं, except for group D employees जो होते हैं उनको ये लाभ मिल सकता है। इसी तरह जो भी पेंशनधारी हैं, रिटायर्ड लोग हैं, जिनकी की पेंशन दस हजार रुपए महीना से ज्यादा है, उनको भी ये, अ, जो है, अ, बेनिफिशियरीज नहीं बन सकते हैं, एक्सेप्ट फॉर मल्टीटास्किंग स्टाफ या फिर ग्रुप डी एम्प्लॉइज जो होते हैं। जिन लोगों ने इनकम टैक्स पे किया है लास्ट असेसमेंट ईयर में, तो वो भी इस स्कीम के बेनिफिशियरीज नहीं बन सकते हैं। प्रोफेशनल्स हैं जैसे doctors, lawyers, chartered accountants, architects, तो ये लोग भी एलिजिबल नहीं है, भले से इनके पास जमीन क्यों ना हो या फिर ये खेती से कोई कमाई क्यों ना करते हो। तो इसमें मेन मकसद यही है कि जो एक्चुअली में जो फार्मिंग कर रहा है उसी को मिले, जिनकी फार्मिंग से सिर्फ साइड इनकम आती है उनको लाभ नहीं देना है, बल्कि जो एक्चुअली में किसान और खेती से जुड़ा हुआ है, जो जिसकी आजीविका उसी से चल रही है, जिसकी कहना चाहिए दाल रोटी उसी से आ रही है, सिर्फ उसी को इसका बेनिफिट मिले। तो ये एक्सक्लूजन क्राइटेरिया है PM-KISAN HPAS। अब बात करेंगे कि इस स्कीम के एडवांटेजेस क्या हैं। इस स्कीम का सबसे बड़ा एडवांटेज है कि ये डायरेक्ट इनकम सपोर्ट है। डायरेक्टली क्या हो रहा है कि जो कैश ट्रांसफर हो रहा है to the accounts of farmers. तो फार्मर्स को जब पैसे की जरूरत होती है, क्योंकि तीन इंस्टॉलमेंट में जा रहा है तो दो हजार रुपए, अ, पर इंस्टॉलमेंट जाते हैं। तो जब किसानों को जरूरत होती है, जैसे अब फर्स्ट जनवरी को चला गया, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जब तक फसल नहीं आती है तो उनके पास पैसे की कमी होती है, तो अपना वो कंजम्पशन निकालने के लिए भी उनको लोन लेना पड़ता है या फिर किसी से उधार वो लेते हैं एग्जॉर्बिटेंट इंटरेस्ट रेट्स पर। तो उस समस्या से भी निजात दिलाएगा क्योंकि ये डायरेक्टली उनके खाते में जा रहा है। तो मान लीजिए अब जनवरी में है, अभी मान लीजिए उनकी कोई फसल नहीं आई है, रबी क्रॉप जो है वो मार्च में आएँगी, तो तब क्या होगा, अभी उनको पैसे की जरूरत है, कहाँ से लाएँ, तो जनरली वो लोन लेते हैं या बोरो करते हैं मनी लेंडर से या अपने किसी रिश्तेदार से, तो उस समस्या को काफी हद तक ये कम करने की कोशिश करेगा। Next is verification of data. इसको किसके साथ लिंक किया गया है? आधार के साथ लिंक किया गया है। जो इनकम टैक्स का डेटाबेस है वहां से भी इसको लिंक किया गया है कि जो भी इनएलिजिबल बेनिफिशियरीज हैं उनको वीड आउट किया जा सके, कि जो सही में जिसको जरूरत है, जो भी इस स्कीम के तहत एलिजिबल बेनिफिशियरीज हैं सिर्फ उन्हीं को फायदा पहुंचे। तो डेटा वेरिफिकेशन थोड़ा रॉबस्ट है as compare to other schemes. No selection bias, इसमें सिलेक्शन का कोई बायस नहीं कि कौन एलिजिबल होगा। इसमें क्या है, एक्सक्लूजन का क्राइटेरिया है, इंक्लूजन के लिए सभी इंक्लूडेड हैं। इसमें जो भी फार्मर्स हैं, चाहे वो एक एकड़ वाला हो, दो एकड़ वाला हो या सौ एकड़ वाला हो, सभी जो है इसके इसमें इंक्लूडेड है। इसमें सिर्फ एक छोटा सा पोर्शन है जो एक्सक्लूडेड है। तो यहाँ एक्सक्लूजन क्राइटेरिया है, इंक्लूजन के लिए कोई क्राइटेरिया नहीं है, सभी इंक्लूडेड है। सिर्फ कुछ लोगों को बाहर रखा गया जिनको आइडेंटिफाई करना बहुत आसान है, है ना। एमपी एमएलए को आइडेंटिफाई करना या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे आइडेंटिफाई करना या किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को आइडेंटिफाई करना, वो तो बहुत ईजी काम है। तो यहाँ कोई सिलेक्शन बायस नहीं है। जब सिलेक्शन बायस होता है, जब इंक्लूजन का क्राइटेरिया होता है कि जिसकी इनकम इससे कम हो या फिर ये एस सी एस टी हो या फिर ये कुछ और फला, आप जो है एक सिलेक्शन क्राइटेरिया लगा देते हैं, तो वहां पर जो है लीकेजेस होना शुरू हो जाते हैं। वहां पर जो है फिर धांधलेबाजी होती है, वहां जो सही में जो जिसको मिलना चाहिए बेनिफिट्स उन तक नहीं पहुंच पाता है। तो इसलिए ये यूनिवर्सल स्कीम है, सभी को इसका फायदा मिल रहा है, तो यहां पर कोई लीकेज नहीं होगा, कोई धांधलेबाजी के जो चांसेस है वो काफी कम रहे। कॉम्पेटिबल विद डब्ल्यूटीओ नॉर्म्स, ये जो हम डायरेक्ट कैश ट्रांसफर कर रहे हैं, ये डायरेक्ट कैश ट्रांसफर किसमें आता है? डब्ल्यूटीओ की ग्रीन बॉक्स सब्सिडीज में आता है। ग्रीन बॉक्स में वो सारी सब्सिडीज या वो सारे बेनिफिट आ सकते हैं जो कि डायरेक्टली कैश के फॉर्म में किसानों को ट्रांसफर किए जाएं। तो इसलिए ये कॉम्पेटिबल भी है विद डब्ल्यूटीओ नॉर्म्स। हम डब्ल्यूटीओ की नॉर्म्स को भी वायलेट नहीं कर रहे हैं, कोई हमारे ऊपर जो है कोई एलिगेशन नहीं लग सकता है या वायलेशन हम उन रूल्स का नहीं करेंगे। तो ये सारे एडवांटेजेस हैं इस स्कीम के। कुछ इश्यूज भी लोगों ने रेज किए हैं, वो क्या इश्यूज हैं? पहला जो सबसे बड़ा इश्यू है वो है इनसफिशिएंट अमाउंट। अगर आप देखें तो इसमें सत्रह रुपए पर पर्सन पर डे के हिसाब से जा रहे हैं, जबकि हमारी जो पॉवर्टी लाइन है वो भी देखें रूरल एरियाज में तो वो बत्तीस रुपए पे आती है रंगराजन कमेटी के हिसाब से। तो अगर किसी आदमी को या किसी आ, किसान फैमिली को आपको सस्टेन करवाना है तो ये उस हिसाब से भी बहुत कम है। तो कहना चाहिए कि पॉवर्टी लाइन से ऊपर लाने के लिए या किसी किसान को सस्टेन करने के लिए पैसा काफी कम है। इसमें जरूरत है कि थोड़ा इस पैसे को बढ़ाया जाए, जैसे कि रायतू बंधु स्कीम।
तेलंगाना में। रायतू बंधु स्कीम में कितना पैसा दिया जाता है? रायतू बंधु स्कीम में चार हजार रुपए पर एकड़ दिए जा रहे हैं पर सीजन। मान लीजिए किसी के पास पांच एकड़ जमीन है तो उसको बीस हजार रुपए मिलेंगे पर सीजन में। तो ये अमाउंट जो है ये काफी है और एक किसान के लिए वो सस्टेन करने के लिए काफी है, या वो अपने खेती बाड़ी में इन्वेस्ट करना चाहे तो उसके लिए भी काफी है। तो ये अमाउंट जो है इनसफिशिएंट है, इसको बढ़ाने की जरूरत है। नेग्लेक्ट ऑफ शेयर क्रॉपर्स, हम कहते हैं कि स्कीम का फायदा पहुंचाना किसके लिए है, जो किसान खेती कर रहा है, बट काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी लैंड को क्या कर रखा है, लीज पर दे रखा है, या फिर शेयर क्रॉपिंग हो रही है, बटाई जिसे हम कहते हैं। बट इसका फायदा किसको मिल रहा है? सिर्फ लैंड लॉर्ड को मिल रहा है, जो जमीन का मालिक है उसको मिल रहा है। जो असलियत में किसानी कर रहा है, जो असलियत में टिल्ट कर रहा है, जो खेती कर रहा है, उसको फायदा नहीं मिल रहा है। तो जो लीज होल्डर्स हैं या जो शेयर क्रॉपर्स हैं उनके बारे में तो कुछ नहीं कहा गया, उनको कोई स्कीम का फायदा नहीं मिल रहा है। तो ये इसका एक ड्रॉबैक है। डेटा इनकंसिस्टेंसीज, जो डेटा हमारे पास है वो इनकंसिस्टेंट है कि जैसे मान लीजिए आप लैंड रिकॉर्ड्स में जाए तो वहां पे होगा कि इसके पास इतनी जमीन है, बट एक्चुअली में अगर मौके पे जाएं आप, अगर, अ, प्रैक्टिकली देखें तो हो सकता है उसके पास इतनी जमीन ना हो, या फिर उस पर किसी और का कब्जा हो, है ना, या फिर जो टेनेंसी के, अ, रिकॉर्ड्स हैं वो अपडेटेड नहीं है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो इस स्कीम को थोड़ा सा खींचती हैं, वो पुल बैक करती हैं। तो डेटा इनकंसिस्टेंसीज को दूर करने की जरूरत है। फेल्ड ट्रांजैक्शन, जब ट्रांजैक्शन होती है तो कई बार ऐसा होता है कि अकाउंट में पैसा नहीं पहुंच पाता है, फेल हो जाती है ट्रांजैक्शन। क्यों हो जाती है कि कई बार जो है अकाउंट्स जो है वो डॉर्मेंट पड़े रहते हैं या फिर क्लोज हो चुके होते हैं, है ना, आपने अपडेट नहीं किया रिकॉर्ड्स को, या फिर कोई और टेक्निकल इशू आ गया। तो ऐसी फेल्ड ट्रांजैक्शन की तादाद भी काफी ज्यादा है। लेफ्ट आउट बेनिफिशरीज, अगर आंध्र प्रदेश की एक स्टडी हुई थी उसमें पता चला कि 29% ऐसे एलिजिबल फार्मर्स हैं जिनको इसका फायदा नहीं पहुंचा है। एक अकेले आंध्र प्रदेश स्टेट में 29% ऐसे फार्मर्स हैं जिनको इस स्कीम का फायदा नहीं पहुंचा है। तो हमें क्या करना है, अब क्या करें इस स्कीम को इंप्रूव करने के लिए, क्या सजेशंस है? सबसे पहली बात है कि एडिक्वेट कैश ट्रांसफर, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था रायतू बंधु स्कीम का, इस तरह की स्कीम की जरूरत है जहां पे जो कैश ट्रांसफर है उसके अमाउंट को थोड़ा बढ़ाया जाए।
इंडेक्स विद इन्फ्लेशन, देखिए क्या होता है कि सरकार तो दो हजार रुपए ही दे रही है, बट इन्फ्लेशन तो लगातार बढ़ रहा है कि इस साल बढ़ा, फिर आपके जून में जब जब आएंगे सीपीआई डब्ल्यूपीआई सब बढ़ते रहते हैं, तो वो पैसा जो है एक्चुअली जो अमाउंट है वो तो कम होता जा रहा है, जो परचेसिंग पावर है उस पैसे की वो तो कम होती जा रही है। तो जरूरत है कि इन्फ्लेशन के हिसाब से उसको बढ़ा करके दिया जाए हर सीजन में, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो इस स्कीम का सही से फायदा नहीं मिलेगा। इसमें एक एग्जाम्पल है राजस्थान का। राजस्थान में पीडीएस सिस्टम में जो केरोसिन थी, केरोसिन की जगह कैश ट्रांसफर किया जाने लगा। बट क्या हुआ कि जो केरोसिन के प्राइसेस थे वो मार्केट में इंक्रीज होते जा रहे थे, लेकिन सरकार जो पैसा दे रही थी केरोसिन खरीदने के लिए वो तो फिक्स्ड था, तो जो पैसा ट्रांसफर हो रहा था वो इनसफिशिएंट था कि कोई पर्सन जो है वो मार्केट से केरोसिन खरीद पाए, एक लीटर या दो लीटर जितना भी उसका बनता था। तो इसलिए जरूरत है कि हम भी जो कैश ट्रांसफर कर रहे हैं वो इन्फ्लेशन के साथ इंडेक्स्ड हो, सो that जो परचेजिंग पावर है वो बनी रहे, अदरवाइज स्कीम के फेल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। बेटर टाइमिंग, लोगों का ये कहना है, एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि जो भी पैसा ट्रांसफर हो रहा है वो उस समय पर होना चाहिए जब किसान को उसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। वो किस सीजन में होती है? जब सोइंग का सीजन होता है, उस समय पर एक दो किश्त जरूर पहुंचनी चाहिए, क्योंकि उस वक्त उसको फर्टिलाइजर की जरूरत पड़ेगी, उस वक्त उसको सीड्स की जरूरत पड़ेगी, तो ये सब खरीदने के लिए उसको पैसे की जरूरत होती है, कैश की जरूरत होती है। तो ऐसे टाइम पे सरकार को जो है वो पैसा देना चाहिए। तो टाइमिंग की भी एक बात है कि कब देना चाहिए। नेक्स्ट है मल्टीप्लायर इफेक्ट्स, कि सिर्फ कैश ट्रांसफर करने से किसान की हालत में सुधार नहीं होगा। एक आईसीएआर की स्टडी है कि अगर कैश ट्रांसफर के साथ साथ अगर हम एडवाइजरी सर्विसेज भी दें, मतलब किसान को बताएं कि इस पैसे का आप कैसे प्रोडक्टिव यूज कर सकते हैं, आप इस पैसे से ये वाली सीड खरीदिए, या फिर आप इतना फर्टिलाइजर डालिए, या फिर इस बार मौसम खराब होने वाला है तो आप जो है इस क्रॉप को मत उगाइए। तो ऐसे जो लोकल लेवल पे जो जानकारियां हैं, जो एडवाइजरी सर्विसेज हैं, अगर इस कैश ट्रांसफर के साथ साथ ये एडवाइजरी सर्विसेज भी दें तो इसका एक मल्टीप्लायर इफेक्ट होगा, मतलब इसके और भी ज्यादा फायदे होंगे। स्ट्रेंथनिंग दी IT backbone, जो हमने देखा कि डेटा इनकंसिस्टेंसीज हैं उनको दूर करने की जरूरत है। वो कैसे करेंगे? अपने जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं उनको डिजिटाइज करिए, सबसे पहले उनको डिजिटाइज करिए, उनको लिंक करिए विद डिफरेंट डेटाबेसेस, जैसे इनकम टैक्स का डेटाबेस है, आधार का डेटाबेस है, तो उस तरह से जो आपका IT backbone है, है ना, जो भी डायरेक्ट कैश ट्रांसफर स्कीम्स होंगी, चाहे वो PM-KISAN हो या कोई और हो, जो उनकी बैकबोन होगी, जो एक उनका कहना चाहिए एक पिलर होगा, वो क्या होगा? वो उनका IT system होगा। तो इस IT system को मजबूत करने की जरूरत है।
Next is investing in agri infrastructure. आप रोड्स में इन्वेस्ट करिए, आप जो मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, मंडी बनाइए गाँव लेवल पर, टाउन टाउन लेवल पर, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करिए, आर एंड डी में इन्वेस्ट करिए, क्योंकि आप ये पैसा कब तक देते रहेंगे। हमें जरूरत है कि हम अपने किसान को भी आत्मनिर्भर बनाएँ। आत्मनिर्भर कम बनेगा जब उसके लिए जो सपोर्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, जब हम वो प्रोवाइड करेंगे, हम अच्छी रोड्स प्रोवाइड करेंगे, हम वहां गांव में मार्केट्स बनाएंगे, मंडियां बनाएंगे, वेयर हाउसेस बनाएंगे, जब उस किसान को जो है बिजली हम उनको देंगे और अच्छी आर एन डी करके जो अच्छी सीड्स हैं, फर्टिलाइजर्स हैं, वो उनको प्रोवाइड करेंगे, तब जाकर के हमारा किसान जो है वो आत्मनिर्भर बनेगा और ऐसी स्कीम से वो दूर हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों पीएम किसान योजना, और मुझे उम्मीद है कि आपको जो है अब पीएम किसान के बारे में डिटेल में पता चल गया है। तो अब आप इसके ऊपर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको ढंग से अटेम्प्ट कर पाएंगे। Thank you so much friends.